नमस्कार, मैं drjk और आप देख रहे हैं health awareness with jk। जैसा कि पिछले वीडियो में मेरे द्वारा बताया गया है कि मेरे व्यूवर जिस सब्जेक्ट पर कमेंट्स करेंगे उसी सब्जेक्ट्स में मेरा अगला वीडियो रहेगा। मेरे दो व्यूवर हैं, एक तो हैं मिस्टर रजनीश कुमार द्विवेदी जी, जिन्होंने कमेंट्स किया है कि ओरिजिनल और लोकल दवाइयों के बारे में विस्तार से बताइए। तो द्विवेदी जी नमस्कार, जैसा कि आपने कमेंट्स में किया है कि डुप्लीकेट और ओरिजिनल दवाइयों के बारे में बताएं, जिनको मेडिकल भाषा में ETHICAL और जेनेरिक दवाइयाँ कहते हैं। ETHICAL होती हैं और जेनेरिक, तो इनको हम लोकल तो नहीं कह सकते जेनेरिक दवाइयों को, क्योंकि गवर्नमेंट ने उनको भी मान्यता दे रखी है। लेकिन मैं कुछ उदाहरण देकर समझाने की कोशिश करूंगा जिससे कि ETHICAL और जेनेरिक दवाइयों में अंतर समझ में आ जाएगा। आशा है कि आम जनमानस हर एक व्यक्ति को हमारे उदाहरण द्वारा समझाए गए सब्जेक्ट से सबको समझ में बात आनी चाहिए। तो देखिए, ETHICAL दवाइयाँ जो होती हैं और जेनेरिक दवाइयाँ होती हैं, इनको मैं इस तरह से उदाहरण दे सकता हूँ। जैसे सोना जानते हैं, गोल्ड, जिससे आभूषण बनते हैं, इनमें सोना जो होता है 24 कैरेट का होता है, 23 कैरेट का होता है और 22 कैरेट का होता है। हैं तीनों सोने ही, लेकिन तीनों की क्वालिटी में अंतर है। एक 24 कैरेट का है, एक 23 कैरेट का है, एक 22 कैरेट का है। तीनों से आभूषण ही बनते हैं, तीनों को लोग बाग पहनते हैं, लेकिन तीनों में अंतर है। 24 कैरेट 24 कैरेट है, 22 कैरेट 22 है और 23 23 है। तो ये तीनों में अंतर है। तो यही है फंडा आपका ETHICAL और generic medicine का। generic medicine जो होती हैं ये आप समझ लीजिए कि 22 कैरेट, क्योंकि 22, 23, 24 तीनों को गवर्नमेंट ने सोने का दर्जा दिया है कि सोने हैं। इसी तरह medicine का भी दर्जा है जेनेरिक और ETHICAL का। लेकिन एक बात आपको बताऊं कि जिस क्वालिटी कंट्रोल के साथ ETHICAL medicine का टेस्ट किया जाता है, यदि उस क्वालिटी कंट्रोल से generic medicine का टेस्ट किया जाए तो वो कभी भी पास नहीं होगी, ETHICAL medicine की बराबरी कभी नहीं कर पाएंगी। अब आप देखिए, जनरल सम, समझिए, एलजी की भी टीवी होती है, चाइना मॉडल भी टीवी होती है, टेलीविज़न जो आजकल हर घरों में है जिसको देखते हैं, तो एलजी की बराबरी चाइना मॉडल वाली क्या कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। एक मैं उदाहरण और देकर समझाने की कोशिश करूंगा आपको।
कि देखिए, कोई मान लीजिए वैकेंसी मिलती है, एक सिंपल मैं वे में बता रहा हूँ। आप ये भी हाल ही में संविदा शिक्षक भर्ती हुई है, उसकी वैकेंसी निकली थी, उसमें लोग बाग एग्ज़ाम दिए हैं। तो देखिए, उसमें पासिंग क्राइटेरिया अलग होता है, लेकिन उसमें जब नियुक्ति होती है तो नियुक्ति किन किन लोगों की होती है? मेरिट के बेस पर होती है, मेरिट बनती है। तो एक एलिजिबल क्राइटेरिया जो है, मान लीजिए, एक मैं सिंपल वे बता रहा हूँ, डेढ़ सौ दो सौ नहीं, मान लीजिए सौ नंबर का पूर्णांक है, उसमें परीक्षार्थी बैठे हैं, कुछ परीक्षार्थी तैंतीस परसेंट के साथ उत्तीर्ण हुए, कुछ पचास परसेंट के साथ उत्तीर्ण हुए, कुछ नब्बे परसेंट के साथ उत्तीर्ण हुए, कुछ निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट तक भी मार्क्स पाए हैं, उत्तीर्ण हुए। तो उत्तीर्ण तो तैंतीस परसेंट वाला भी हुआ और निन्यानवे दशमलव नाइन परसेंट वाला भी हुआ, उत्तीर्ण दोनों हुए। लेकिन क्या निन्यानवे पॉइंट नाइन परसेंट जो कैंडिडेट पाया उसकी बराबरी क्या थर्टी थ्री परसेंट कैंडिडेट वाला कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो जब निन्यानवे पॉइंट नाइन पॉइंट वाला भी पास है और थर्टी थ्री परसेंट वाला भी पास है, यानी गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट की निगाह में पास है दोनों, लेकिन क्या निन्यानवे पॉइंट नाइन परसेंट और थर्टी थ्री परसेंट को कंपेयर करेंगे तो दोनों में अंतर समझ में नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। यही अंतर ETHICAL और generic medicine में रहता है। जो आपकी एक अधिकारी रैंक की सीट खाली है, उसमें आप बताइए 99.9% वाले की नियुक्ति करेंगे या 33% वाले की करेंगे? स्वाभाविक बात है कि 99.9% वाले की ही नियुक्ति होगी, जबकि पास 33.33% वाला है। Thirty point thirty three point percent वाला जो है वो भी पास है, लेकिन नियुक्ति उसकी नहीं होगी। तो और रही बात, लोगों का मानना है कि जेनरिक दवाइयाँ सस्ती होती हैं, जेनरिक दवाइयाँ सस्ती मिलती हैं। चलिए, हम उनके बात से सहमत हैं कि जेनरिक दवाइयाँ सस्ती होती हैं, लेकिन जेनरिक दवाइयाँ किनको सस्ती पड़ती हैं? स्टॉकिस्ट को पड़ती हैं, मेडिकल स्टोर वालों को पड़ती हैं। आम पब्लिक को जेनरिक दवाइयाँ सस्ती नहीं पड़ती हैं, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है जेनरिक दवाइयों में ETHICAL दवाइयों से ज़्यादा रेट लिखा रहता है।
और आम पब्लिक जो दवाइयाँ खरीदने जाती है उसको रेट टू रेट मिलती हैं दवाइयाँ। क्या कोई छूट मिलती है कि जेनरिक दवाई है तो चलो सस्ती दे, तो उसको कहाँ सस्ती पड़ी? ETHICAL, जबकि पैकिंग जो रहती है ETHICAL दवाई की और जेनरिक दवाई की, कुछ तो आजकल इतना बेहतर पैकिंग करते हैं जेनरिक दवाइयों की, यानी जिनको आम भाषा में लोकल दवाइयाँ बोलते हैं, लोकल मतलब डुप्लीकेट। हम तो नहीं कहेंगे कि डुप्लीकेट हैं, लेकिन आम पब्लिक यही जानती है कि डुप्लीकेट दवाइयाँ और ओरिजिनल दवाइयाँ। तो डुप्लीकेट दवाइयाँ जो रहती हैं उनकी पैकिंग ओरिजिनल दवाइयों से बेहतर रहती है, मीन्स जेनरिक दवाइयों की पैकिंग ETHICAL दवाइयों से बेहतर रहती है। तो आम पब्लिक तो नहीं समझ सकता कि ये दवाइयाँ ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। कोई भी किसी के बस की बात नहीं है कि ऐसा कोई माध्यम नहीं है जिसके द्वारा समझा जा सके कि ये डुप्लीकेट दवाइयाँ हैं और ये ओरिजिनल दवाइयाँ हैं। मीन्स कौन सी ETHICAL दवाइयाँ हैं, कौन सी जेनरिक दवाइयाँ हैं, कोई नहीं समझ सकता है। एक तैंतीस परसेंट वाले लड़के को बिठाइए और निन्यानवे परसेंट वाले लड़कों को बताइए, जब तक उनकी मार्कशीट नहीं देखी जाएगी तब तक नहीं समझ पाएंगे कौन निन्यानवे परसेंट वाला है और कौन तैंतीस परसेंट वाला। या तो पता कर सकते हैं दोनों से काम लें, काम की क्वालिटी से भी पता चल सकता है। तो यही हाल है। आशा है कि आप लोगों को ETHICAL और जेनरिक दवाइयों के बारे में कुछ हद तक समझ आया होगा। और मेरा तो यही कहना है कि जेनरिक दवाइयाँ और ETHICAL दवाइयाँ यदि आप मेडिकल स्टोर में ख़रीदें तो ETHICAL दवाइयाँ ही ख़रीदें, क्योंकि आप ज़्यादातर कंपेयर करोगे तो ETHICAL दवाइयों का रेट जेनरिक दवाइयों से हमेशा कम प्रिंट रहता है। कुछ मैं आपको जैसे बताता हूँ, सिप्लाडिन। सिप्लाडिन लोग बाग बहुत ख़रीदते हैं बीटाडिन की जगह, जबकि सिप्लाडिन जेनरिक दवाई है, लेकिन कोई नहीं जानता कि जेनरिक दवाई है और धड़ल्ले से बिक रही है, लोग बाग ले रहे हैं। जेनरिक दवाइयाँ ETHICAL दवाइयों की बराबरी कभी नहीं कर सकती। एक फिल्म शो, हाँ ध्यान आया हमको, एक फिल्म सत्यमेव जयते, आमिर खान जी कह रहे हैं, एक डॉक्टर साहब को बुलाए हैं और उसमें वो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि जेनरिक दवाइयाँ इतनी सस्ती हैं, इतनी सस्ती हैं, डॉक्टर जेनरिक दवाइयाँ नहीं लिखते हैं। और ETHICAL लिखते हैं कमीशन के चक्कर में। लेकिन मैं आपसे बताना चाहूँगा, मैं अगला वीडियो बनाऊँगा तो आमिर साहब जो ये बोले हैं वो डाउट आप लोगों को सब क्लियर कर दूंगा कि डॉक्टर ETHICAL दवाई लिखता है कि जेनरिक दवाई लिखता है, और ETHICAL लिखता है तो क्यों लिखता है, जेनरिक क्यों नहीं लिखता है। शो में कहना अलग बात है, आप फील्ड में आइए, आप फील्ड में आइए और दवाइयाँ खरीदिए, फिर आपके समझ में आएगा कि जेनरिक दवाइयाँ सस्ती मिलती हैं कि महंगी मिलती हैं। मेरे हिसाब से जेनरिक दवाइयाँ हमेशा ETHICAL से महंगी ही मिलती हैं। आप कोशिश करिए, यदि आप बिना पर्चे के मेडिकल स्टोर में जाएंगे तो मेडिकल स्टोर वाला आपको जेनरिक दवाई ही देने की कोशिश करेगा, क्योंकि आपको उसमें फ़ायदा नहीं है, मेडिकल स्टोर वाले को फ़ायदा है। स्टॉकिस्ट, एजेंसी वाले, इन सबको जेनरिक दवाइयों में फ़ायदा होता है, आम पब्लिक को नहीं होता। दवाइयाँ सस्ती मिलती हैं तो स्टॉकिस्ट को मिलती हैं, एजेंसी वालों को मिलती हैं, कंपनी भी मैन्युफैक्चर करती है तो उसको सस्ते में पड़ती हैं, लेकिन पूरा फ़ायदा स्टॉकिस्ट और केमिस्ट जितने रहते हैं, एजेंसी वाले, उनको मिलते हैं। आम पब्लिक को जेनरिक दवाइयों का फ़ायदा नहीं मिलता। रियल में जेनरिक दवाइयाँ सस्ती मिलती हैं ETHICAL के अपेक्षा, लेकिन आम पब्लिक को जब जाएगा ख़रीदने तो उस, उसको जेनरिक दवाइयाँ हमेशा ETHICAL के अपेक्षा महंगी ही मिलेंगी और रिजल्ट वही है। गवर्नमेंट के क्राइटेरिया में पास हैं, तैंतीस परसेंट वाला भी पास है, नब्बे परसेंट वाला भी पास है, तो वो तो पास कर दिया है। लेकिन एक मेन स्थान को जिसको ज़रूरत है जिसकी, वहाँ पे निन्यानवे दशमलव निन्यानवे परसेंट वाला ही बैठ पाएगा। यदि आप तैंतीस परसेंट वाले को वहाँ बैठा दोगे तो जो काम निन्यानवे दशमलव नाइन परसेंट वाला काम करेगा वो तैंतीस परसेंट वाला नहीं करेगा। मेरे अगले वीडियो में आपको आमिर साहब ने जो वाह वाही सत्यमेव जयते में ली है medicine के बारे में बता के, वो डाउट मैं सब आपको क्लियर कर दूंगा। धन्यवाद, जय हिंद।